दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आपके साथ मौजूद हूं एक ऐसे आध्यात्मिक मुद्दे या एक आध्यात्मिक समाज को लेकर के, एक ऐसे समाज की बात को लेकर के कि जो अपनी प्रकृति, वनस्पति, जीव जंतु और इनके प्रति करुणा का, प्रेम का और उनके साथ में जो भाव रखता है, समर्पण का भाव, त्याग का भाव और अहिंसा परमो धर्म का भाव, इन सब को लेकर के जिसकी पूरी दुनिया के अंदर गूंज है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से जो चर्चा में है, खासकर इसलिए कि बिश्नोई, मैं आपसे बात कर रहा हूं बिश्नोई धर्म की, bishnoi samaj की, और चर्चा में खासकर इसलिए है कि एक तो bishnoi samaj का जो विवाद है आपस का, बिश्नोई महासभा के बीच कुलदीप बिश्नोई और बिश्नोई महासभा के राष्ट्रीय अध्यक्ष देवेंद्र बुढ़िया, देवेंद्र बिश्नोई के बीच का जो विवाद था, जिसका काफ़ी हद तक पटाक्षेप हुआ भी है, उसको लेकर इस समय बहुत चर्चा है और सब जानना चाहते हैं। हालांकि कोई जानने वाली नई बात नहीं है, जो घटनाओं में और जो सामाजिक धार्मिक बातों में रुचि रखते हैं उन सबको पता है कि आखिर bishnoi samaj का, बिश्नोई धर्म का पंथ जो चलता है वो किस प्रकार से है, किस प्रकार का करुणा का भाव, किस प्रकार सबको अपना रखने का भाव, क्या सब कुछ है उसके अंदर। लेकिन क्योंकि जो मैं आपको बता रहा हूं कि इस समय बड़ी चर्चाओं में है, एक तो bishnoi samaj के दो लोगों का और दूसरा lawrence bishnoi को लेकर, तो मैं आपके साथ मौजूद हूं उसी बात, उसी समाज के लिए, उसी पंथ के लिए कि आखिर उस पंथ के अंदर ऐसा क्या है जिससे कि हर व्यक्ति की नज़र उस पर जाती है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी जिनकी तारीफ करते हैं, जो कहते हैं कि bishnoi samaj दुनिया को कुछ दिखाता है, राह दिखाने के लिए उनके जो संदेश हैं bishnoi samaj के, वो कहीं ना कहीं पूरी सृष्टि के लिए, ना केवल किसी देश, एक देश के लिए, ना किसी समूह के लिए, बल्कि पूरी सृष्टि के लिए जिस पंथ के, जिस समाज के संदेश सर्वोपरि हैं, जिनको आत्मसात किया जाना चाहिए। अगर मैं कहूं कि प्रकृति से वो प्रेम कि पेड़ एक वृक्ष को बचाने के लिए अपना शीश तक दे देते हैं, अगर मैं ये कहूं कि वन्य जीवों के प्रति वो प्रेम कि जिसके लिए अपनी जान दे भी सकते हैं और किसी की जान लेने के लिए भी इतना उनमें गुस्सा आ सकता है, वो किसी की जान लेने की तरफ भी आतुर हो जाएं। और वनस्पति से इतना प्रेम, जो मैंने आपको प्रकृति का बताया, जो आपको मैंने जीवों का बताया, तो वनस्पति के लिए इतना प्रेम कि देवता माना जाता है। जंगल की लकड़ी जले ना, इसके लिए मृत्यु के बाद में शव को जलाने की बजाय मिट्टी में बहा दी, दफना दिया जाता है। इस्लाम में अगर कहें या फिर क्रिश्चियंस में कहें, ईसाइयों में कहें, तो उसके अंदर जब मृत्यु होती है उसके बाद जब दफनाया जाता है तो वहाँ पत्थर से मज़ार बनाई जाती है। लेकिन बिश्नोई समाज के अंदर केवल इस भावना से कि जो व्यक्ति जिसका स्वर्गवास हो गया, जिनका निधन हो गया, उनको ज़मीन में यूं दफनाया जाता है कि ताकि उसके शरीर को जो ज़मीन के नीचे रहने वाले कीट कीड़े मकोड़े हैं या जो जीव हैं उनका वो भोजन बन सके और इसके साथ साथ लकड़ी बचाने के लिए। मैं आपसे चर्चा में हूँ उसी पंथ, उसी समाज, उसी धर्म को लेकर। bishnoi samaj जिसकी स्थापना, जिसके रचयिता गुरु जम्बेश्वर भगवान हैं, जिनको भगवान विष्णु का अवतार माना गया है। bishnoi samaj को इसके साथ साथ प्रहलाद पंथी भी कहा जाता है। प्रहलाद यानी कि जब आप जाएं पुरातन संस्कृति के अंदर, जब जब आप जाएं पुराणों में, पौराणिक कथाओं में, तो कथा आती है भक्त प्रहलाद और होलिका की, होलिका दहन की, जिसके अंदर की होलिका भक्त प्रहलाद, भक्त प्रहलाद जो भगवान विष्णु के भक्त थे और हिरण्यकश्यप से जिनका पिता पुत्र होने के बावजूद जिनका ये विवाद था कि वो भगवान को नहीं मानते थे और भगवान प्रहलाद ईश्वर के अंदर, भक्त प्रहलाद ईश्वर के अंदर पूरी आस्था और निष्ठा रखने वाले थे। आज तक भी होली के जो पर्व को bishnoi samaj बड़ी सादगी से मनाता है, शोक में होता है उस दिन, और जब अगले दिन पता चलता है कि भक्त प्रहलाद बच गए थे तो फिर उनमें वो खुशी होती है। यानी कि इस प्रकार की परंपराओं का पालन करने वाला एक ऐसा पंथ, एक ऐसा समाज, एक ऐसा धर्म जो सृष्टि को संदेश देता है। जीव जंतुओं के लिए, जीवों के लिए ऐसा प्रेम आप देखें तो आपको कई ऐसे उदाहरण मिलेंगे जिसके अंदर कि हिरन, हिरन को सबसे कमजोर जीव माना गया है दोस्तों, और हिरन को सबसे कमजोर यूं माना गया है कि वो छुए मुए होते हैं, बहुत डर से बहुत जल्दी जाते हैं। जहां एक तरफ वन्य जीव उनके लिए उनके पीछे होते हैं, जो हिंसक प्राणी होते हैं, तो वहीं कहीं ना कहीं इंसान भी इस नरम और इस सॉफ्ट, इस जो थोड़ा कमज़ोर जीव है हिरन, उसका दुश्मन माना जाता है। आपको ध्यान होगा कि सलमान खान के साथ जो विवाद है वो काले हिरन के शिकार को लेकर ही है। तो हिरन के बच्चे को bishnoi समाज की महिलाएं अपना स्तनपान भी कराती हैं, अपना दूध पिलाती हैं, यानी कि अपने बच्चे की तरह पालती हैं उनको। ऐसे कई नियम हैं bishnoi समाज के जिनमें आप देख सकते हैं। एक तो हमने आपको बताया कि भगवान विष्णु के अवतार गुरु जम्बेश्वर, पौराणिक कथाएं हैं जो bishnoi समाज की, बिश्नोई पंथ की, वो बताते हैं कि जब गुरु जम्बेश्वर भगवान का जब जन्म हुआ था तो सात साल तक वो कुछ बोले नहीं थे, हंसे नहीं थे। आज मैं भास्कर की वेबसाइट पर पढ़ रहा था, वहाँ भी ये सब कुछ लिखा है। उसके बाद में उन्होंने गुरु जम्बेश्वर ने भगवान विष्णु के जो अवतार माने गए, जिनको bishnoi samaj, बिश्नोई पंथ भगवान विष्णु का अवतार मानता है, उन्होंने bishnoi samaj की, बिश्नोई धर्म की स्थापना की। प्रहलाद पंथी का मैंने आपको बताया कि क्यों प्रहलाद पंथी कहा जाता है। इसके साथ साथ उनतीस नियम बनाए उन्होंने। गुरु जम्बेश्वर ने bishnoi samaj के लिए उनतीस नियम बने और जो कठोर नियम है, और bishnoi को कुछ लोग इंगित यूं भी करते हैं कि बीस जमा नौ यानी कि उनतीस जो नियम नियम है, बी यानी कि जो उनतीस जो नियम है, बीस और नौ bishnoi, इस तरीके से भी उसको जोड़ा जाता है। जो मैं आपको बता रहा था प्रकृति प्रेम की बात, खेजड़ी का पेड़ पूजनीय माना जाता है bishnoi samaj के लिए और खेजड़ी पेड़ की इसकी धार्मिक मान्यता है। खेजड़ी के पेड़ को बचाने के लिए पौराणिक कथाएं कहती हैं कि लगभग तीन सौ साल पहले राजा अभय सिंह ने अपने महल के दरवाजे बनवाने के लिए खेजड़ी के पेड़ कटवाने की जो बात चलाई थी, कोशिश की थी, तो उस समय bishnoi samaj, क्योंकि ये पेड़ bishnoi बाहुल्य इलाके में पाए जाते हैं, तो उस समय bishnoi samaj की माता अमृता देवी ने खेजड़ी का पेड़ कटवाने से रोकने के लिए अपने शीश का यानी कि अपनी जान कुर्बान कर दी। और इसके साथ साथ एक नहीं बल्कि तीन सौ से ज़्यादा, और इसके साथ साथ उनसे प्रेरणा लेकर एक माता अमृता देवी नहीं, तीन सौ तिरसठ bishnoi samaj के लोगों ने अपने शीश का दान दिया, यानी कि अपना सर कटवा लिया। यानी कि प्रकृति प्रेम की एक अनूठी मिसाल कही जा सकती है। इसके साथ साथ अगर बात चलती है कि किस प्रकार से वनस्पति और जीवों को बचाया जाए, तो ये तो मैंने आपको बताई लगभग तीन सदी पहले की बात। तो प्रकृति प्रेम की ये बात तो अगर तीन सदी पुरानी बात है, यानी कि तीन सौ साल पुरानी बात अगर है, तो अगर वर्तमान की बात आए, केंद्र सरकार ने हिसार के समीप गांव है बड़ोपल, वहां पर बहुत बड़ी जो जंगल है, वन है, और उन वनों के अंदर तमाम जीव जंतु होते हैं। वहां पर केंद्र सरकार की योजना थी एक बड़ी टाउनशिप बसा बसाने की, लेकिन bishnoi samaj ने सरकार के पास अपना आग्रह कहें या सरकार के साथ इस बात के लिए मंजूर मना लिया कि वहां पर वो टाउनशिप नहीं बसाई जाएगी। यानी कि प्रकृति और वनस्पति और जीव जंतुओं के प्रति जो प्रेम की जो ये एक मिसाल है, इसे मिसाल कहा जा सकता है। ये bishnoi samaj को और बिश्नोई पंथ को अन्य सबसे अनूठा मानते हैं। हालांकि और भी कई बातें हो सकती हैं जो कई और धर्मों के साथ अलग मायनों में मैच करती हों। जैसे bishnoi samaj के अंदर, बिश्नोई पंथ के अंदर मूर्ति पूजा की कोई बात नहीं है। बिश्नोई मंदिर है, हिसार जिले के आदमपुर के अंदर एक बिश्नोई मंदिर है, तो वहाँ भगवान गुरु जम्बेश्वर की ही मूर्ति है।
वहाँ पर आरती की जाती है, जो आरती की थाली होती है उसके अंदर जो आरती का दीपक होता है वो गेहूं पर रखा जाता है। और इसका संदेश है, इसका संदेश है शाकाहारी बनने का। मतलब हर बात का एक संदेश है। अगर बाद में जाएं तो फिर वनस्पति और प्रकृति के बीच में किसी प्रदूषण को रोकने के लिए, पॉल्यूशन को रोकने के लिए हवन यज्ञ को बहुत बेहतर माना गया है। तो गाय के गोबर के उपले और उसके ऊपर फिर हवन सामग्री, देसी घी और नारियल गिरी, इन तमाम प्रकार से हवन यज्ञ किए जाते हैं। उनतीस जो नियम है bishnoi samaj के, वो सभी नियम एक से बढ़कर एक माने जाते हैं। अगर कहें तो कई नियम ऐसे हैं जिनको कठोर माना जा सकता है और समाज को संदेश देने वाले हैं। जैसे पीरियड्स के दौरान महिलाओं को माहवारी के दौरान में पाँच दिन तक काम ना करना, इसके साथ साथ और तमाम प्रकार के खाना खाने के नियम। जो bishnoi समाज के उनतीस नियम है, अगर मैं आपको बताऊं तो उसके अंदर पाँच दिन जो मेंसेस के दौरान महिलाओं का काम ना करना, हर दिन सुबह स्नान करना, शील का पालन करना, संतोषी रहना, बाहरी और आंतरिक पवित्रता रखना, द्विकाल संध्या और उपासना करना, संध्या समय में आरती और भगवान का भजन करना, निष्ठा और प्रेम पूर्वक हवन करना, पानी, ईंधन, दूध इनको छान कर लेना, मतलब तमाम प्रकार के ऐसे नियम हैं कि जिनको आप देख करके कह सकते हैं कि ये सभी धर्मों को आत्मसात किए हुए हैं। और सबसे महत्वपूर्ण बात, बात दोस्तों, जो जीव जंतुओं के लिए प्रति प्रेम की जो आज तक चली आ रही है परंपरा bishnoi samaj के अंदर, bishnoi samaj के जो पुराने लोग हैं या इनके जो ग्रंथ हैं, पुस्तक हैं, वो बताती हैं कि गुरु जम्बेश्वर, भगवान जम्बेश्वर जिनको भगवान विष्णु का अवतार माना गया, कथा बताते हैं कि प्रहलाद, भगवान विष्णु और गुरु जम्बेश्वर की जो केमिस्ट्री मानी जा सकती है, इनका जो मिलान किया जा सकता है, तो पुराण के अनुसार कहा जाता है कि जब भक्त प्रहलाद होलिका दहन में बच गए तो उस समय भगवान विष्णु ने उनको वरदान दिया था कि पंद्रहवीं सदी के अंदर वो गुरु जम्बेश्वर जम्बेश्वर के रूप में अवतरित होंगे और जीव जंतुओं के लिए, प्रकृति के लिए एक अलग पंथ की स्थापना करेंगे। कुछ उसका रूप माना जा सकता है। लेकिन जो आज चल रहा है bishnoi samaj का, जिस प्रकार का खासकर सत्ता के विकेंद्रीकरण की बात चल रही है, तो उसके अंदर ये बताया जाना जरूरी है कि bishnoi samaj, बिश्नोई पंथ वो पंथ है जिससे सीख और नसीहत लेने की जरूरत है। जो शिक्षाप्रद जिनकी नीतियां हैं, जिनके नियम हैं, वो शिक्षाप्रद हैं। आप हमारी इन बातों से कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।